नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel Presstooling maker. दोस्तों आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर हमें piercing पंच और die bush के बारे में बताओ और piercing die और ब्लैंकिंग die में क्या डिफरेंस है। तो इसलिए ऊपर आज मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। यदि आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल का बटन ज़रूर दबाना ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से पहले मिल जाए। चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जैसा कि दोस्तों लिखा हुआ है कि यहाँ पे piercing पंच और die bush. Piercing पंच जो हमारी डाई में यूज होते हैं वहाँ पर हमारा piercing मास्टर होती है, मतलब जो piercing die होती है। अब पहले आपको बता दूँ कि piercing die क्या होती है। piercing die वो होती है जिसमें हमारा पंच मास्टर होता है, चाहे ये राउंड में हो चाहे फ्लैट में हो या आपका प्रोफाइल हो। तो piercing die आपको इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि piercing die और ब्लैंकिंग die में क्या डिफरेंस है। तो आप ये बता सकते हो कि piercing die में हमारा पंच मास्टर होता है और ब्लैंकिंग die के अंदर हमारा die मास्टर होता है। क्लियरेंस आप शीट के अकॉर्डिंग देते हो, ये आपको एक नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि किसी भी die के अंदर क्लियरेंस कैसे दी जाती है अपनी शीट के अकॉर्डिंग। तो हम स्टार्ट करते हैं कि ये piercing पंच होता है। ये piercing पंच राउंड का बारे आपको बता रहा हूँ कि जो piercing पंच होते हैं ये दो प्रकार से होते हैं, एक तो स्टैंडर्ड होते हैं और एक हम अपने toolroom जिसमें हम लेथ में बना के इसको तैयार कर सकते हैं। जो piercing पंच स्टैंडर्ड होते हैं उसी कुछ गिनी चुनी कंपनी है जो अच्छे piercing पंच प्रोवाइड करवाते हैं। जैसे कंपनीज का आपका नाम बता दूँ, मिसुमी और फिब्रो, ये सबसे बेस्ट कंपनी है जो आपको अच्छे piercing पंच और die bush के आपको प्रोवाइड करवा देती हैं मार्केट में, मिसुमी और फिब्रो। जो हमारा piercing पंच होता है इसकी जो हार्डनेस होती है, इसकी जो हार्डनेस होती है वो अट्ठावन से लेके बासठ एच आर सी तक होती है। ये अधिकतर डी टू मटेरियल के बने होते हैं।
एक आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ये ये रेडियस है piercing पंच में, यहाँ पे रेडियस क्यों दी जाती है, इसको हम ऐसे फ्लैट क्यों नहीं बना बना, बना होता है। अभी जैसे ही ऐसे फ्लैट, यदि ऐसे फ्लैट होगा तो उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, इस रेडियस के कारण इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा रहती है और ये ज़्यादा लंबे समय तक चलता है। इसलिए यहाँ पर piercing पंच आप कोई भी देखो तो यहाँ पे उसकी रेडियस प्रोवाइड की जाती है ताकि इसकी लाइफ ज़्यादा ज़्यादा चल सके। यहाँ पर इसको शार्प एज नहीं बनाते, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है हमारा diebush. जो diebush होता है इसको हम diebutton भी बोलते हैं। जैसे आपकी कोई भी die प्लेट हो जाती है तो ये die प्लेट होती, ये die प्लेट हो जाती है तो इसके बीच में मान लो आपको यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे होल करना है। ये आपकी जब इसके अंदर हम ये diebutton लगा के हम काम कर सकते हैं। इससे हमारी क्या होगा कि कभी भी फ्यूचर के अंदर हमारी प्रोडक्शन के अंदर भी जब हमारी डाई होती है तो मान लो ये पंच ख़राब हो गया, अब ये तो है नहीं कि हम पूरी की पूरी डाई को दोबारा से मशीन पर लगाएंगे, उसके दोबारा मशीनिंग करेंगे, फिर उसके बाद ये पूरा ब्लॉक नया बनाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं करना। इसलिए ये यहाँ पे diebush प्रोवाइड इसलिए किए जाते हैं ताकि हम इनको ईजिली कम समय में इसको चेंज कर दें और अपनी प्रोडक्शन को ना लॉस होने दें। इसलिए diebush का हम यहाँ पे यूज़ करते करते हैं। जो diebush होते हैं वो इस तरह होते हैं, यहाँ पर आपका डाया कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर डाया कुछ हो सकता है और इसमें जो ये एरिया होता है, ये वाला एरिया, ये ये वाला, इस एरिया को लैंड बोला जाता है। ये शीट के अकॉर्डिंग दे सकता है, नहीं तो ये जहाँ से ज़्यादा पाँच से दस एम एम के बीच में होता है। और जो ये वाला नीचे का मान लो ये ये वाला एरिया होता है, इसे रिलीविंग एरिया बोला जाता है कि मान लो जो आपका ये होल है, ये आपका है डाया नाइन, डाया नाइन, तो जो ये नीचे का होगा, ये नीचे का वाली है, तो यहाँ पर आप बारह से लेके डाया चौदह तक इसको रिलीव कर देते हैं ताकि जो आपका स्क्रैप है वो इजीली यहाँ से गिर सके। नहीं तो इसका एक और ऑप्शन भी होता है कि हम इस बुश को वायर कट में करवा सके। वायर कट में हम यदि करवाएं, वायर कट मशीन में करवाएंगे तो यहाँ पर उसको लैंड, यहाँ से लैंड इसका ज़्यादा हो जाता है। लैंड तो इसका यही रहेगा, लेकिन यहाँ पर इसकी टेपर हो जाती है। टेपर होने से इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा। तो बेस्ट यही है कि या तो आप इसको मार्केट से परचेज करें या फिर जो आप खुद बना रहे हो toolroom में, तो इसके बीच में यहाँ पे वायर कट करवा के इसके अंदर टेपर डलवाएं ताकि इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा बनी बनी रहे।
फिर आ जाता है हमारे कुछ आपको क्वेश्चन बताता हूँ piercing और ब्लैंकिंग die के बारे में कि जो piercing होती, piercing हमारी piercing die होती है, उसका जो पंच होता है, पंच होता है, उसका जो ये वाला डायामीटर होता है, ये वाला डायामीटर, मान लो ये डाया टेन है तो जो इस पंच की लंबाई होगी वो इसके आठ गुना से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जैसे ये आपका दस है तो इसकी जो पंच की लंबाई होगी, पंच की लंबाई होगी तो वो अस्सी एम एम से ज़्यादा नहीं हो सकती। ये आपको क्वेश्चन पूछा जा पूछा जा, जा सकता है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो? यदि आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना, साथ में घंटे का बटन ज़रूर दबाना ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद।